नमस्कार बच्चों, मेरा नाम है सुनील और शुरुआत करने वाले हैं आज the fundamental unit of life chapter cell के अंदर पार्ट नंबर सेवन cytoplasm के। सीखते हैं cytoplasm होता कहाँ है, cytoplasm होता क्या है और cytoplasm के फंक्शन क्या है। इन तीन बातों को सीखने के लिए आज इस सीरीज के अंदर हम cytoplasm पढ़ने वाले हैं। सो, शुरुआत करते हैं cytoplasm होता कहाँ है। सो cytoplasm, आप एक cell देख रहे हैं, इस cell के अंदर जो आउटर मेम्ब्रेन है इसकी, जिसे हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन का नाम देते हैं या सेल मेम्ब्रेन का नाम देते हैं, और cell के बीचों बीच में आपका एक nucleus है, एक आपकी cell की मेम्ब्रेन है और आपकी एक न्यूक्लियर की मेम्ब्रेन है। इस cell के अंदर से इन दोनों चीज़ों को हटा के जितनी भी सारी जो चीज़ें बचती हैं वो सारी की सारी चीज़ें हमारी cytoplasm कहलाएंगी। सो सीखें cytoplasm होता क्या है। Is a space between cell membrane and the nucleus membrane is known as cytoplasm. Cell membrane और nucleus मेम्ब्रेन के बीच का जितना भी रीजन है, जितना भी स्पेस है, वो सारा का सारा हमारा cytoplasm कहलाएगा। सो ठीक है, अब सीखते हैं cytoplasm बना किन किन चीज़ों से मिलके हुआ है और cytoplasm हमें कैसा दिखेगा। ठीक है, सो बात करें cytoplasm के बनने की, तो cytoplasm दो चीज़ों से मिलके बना हुआ है। एक पहली है organelles और दूसरा है cytosol. दोनों के मिलने से cytoplasm बना हुआ है। अब organelles की बात करें तो organelles होता क्या है। अभी आपने सीरीज के अंदर देखा था सेल वॉल के बारे में, सेल मेम्ब्रेन के बारे में और nucleus के बारे में। ठीक है, सो ऐसे ही और भी कुछ अब ऑर्गन धीमे धीमे इसमें पढ़ते जाएंगे इस चैप्टर के अंदर। जैसे कि जो ऑर्गन आपका ई आर होगा, वो ऑर्गन आपका गोल्जी होगा, माइटोकॉन्ड्रिया होगा, ribosome होगा, लाइसोसोम होगा। ये सारे के सारे जो छोटे छोटे ऑर्गन्स है cell के अंदर, वो सारे के सारे organelles कहलाते हैं। सिंपली तो organelles कौन है? organelles एक लिटिल ऑर्गन है जो कि एक स्पेसिफिक स्ट्रक्चर के बने हुए होते हैं और एक स्पेसिफिक फंक्शन परफॉर्म करते हैं। सो लिखा हुआ है specific structure perform specific function. ठीक है, जो आप आगे चल के देखेंगे ई आर क्या है, गोल्जी क्या है, माइटोकॉन्ड्रिया, ribosome और लाइसोसोम, इनके अलग-अलग स्ट्रक्चर होंगे सबके और सबके अलग-अलग फंक्शन होंगे। इन्हीं सबको हम organelles का नाम देते हैं। सो cytoplasm के अंदर organelles होगा और साथ में cytosol होगा। अब देखिए cytosol क्या होगा। इन organelles को हम अलग-अलग पार्ट में पढ़ते जाएंगे। अभी हम सीखेंगे यहाँ पे cytosol को। तो cytosol हमारा बना किस चीज से है, तो हम उसे कहेंगे solution of cell. Cyto that means cell, sol that means solution. So हम कहेंगे ऐसे सॉल्यूशन ऑफ cell, cell के सॉल्यूशन को हम cytosol का नाम देंगे। ठीक है, तो इस cell का जो सॉल्यूशन है, या फिर आप ये कह सकते हैं liquid portion of cytoplasm is known as cytosol.
cytoplasm के अंदर जो भी सारे लिक्विड पोर्शन है उस सारे लिक्विड पोर्शन को हम साइटो, उस सारे लिक्विड पोर्शन को हम cytosol कह देंगे। तो सिंपली ये cytosol और organelles से मिलकर हमारा cytoplasm बना हुआ है। अब बात करें कंपोजिशन की, कौन-कौन से मटेरियल होंगे और कितने कितने क्वांटिटी में होंगे जिससे हमारा cytoplasm मिलके बनता है। सो बात करी जाए कंपोजिशन की, सो यहाँ से हमारा जो cytoplasm है वो दो चीज़ों से मिलके बना हुआ है, एक मैक्रोमोलिक्यूल्स है और माइक्रोमोलिक्यूल्स है। माइक्रोमोलिक्यूल्स और मैक्रोमोलिक्यूल्स। माइक्रो ऐसे मॉलिक्यूल जो साइज में बहुत छोटे हों, सो माइक्रोमोलिक्यूल्स। मैक्रो जो साइज में जो मॉलिक्यूल खूब ज़्यादा बड़े हों, सो उन्हें मैक्रोमोलिक्यूल्स का नाम दे सकते हैं। सो सिंपली देखें, अगर माइक्रोमोलिक्यूल्स की बात करें तो जिसके अंदर 70% ऑफ वाटर, अगर हम cytoplasm कंपोजिशन की बात करें तो जिसमें अराउंड 70% ऑफ वाटर ही वाटर मिलेगा हमें, और साथ में कुछ आयंस होंगे जिन आयंस में आप मैग्नीशियम, कैल्शियम, सोडियम, क्लोरीन, ये सारी चीज़ों, इन सारे एलिमेंट्स आपके होंगे, और साथ ही साथ कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन भी हमारा इस cytoplasm के अंदर ही आपको मिलेगा। ठीक है, सो ये आपके कुछ माइक्रोमोलिक्यूल्स हैं जो आपके cytoplasm के अंदर बने हुए रहते हैं। अब दूसरी बात करें मैक्रोमोलिक्यूल्स क्या होंगे, तो कुछ ऐसे बड़े-बड़े मॉलिक्यूल्स हैं, ग्रेन्युलर मॉलिक्यूल्स, जो सिंपली हमें छोटे नॉर्मली इस पोर्शन के अंदर जो अलग ही ऑब्जर्व हो जाए। सो हम ribosome की बात करें, ribosome और प्रोटीन, ये दोनों चीज़ें हमारे मैक्रोमोलिक्यूल्स के अंदर होंगी। ठीक है, तो एक cytosol दो चीज़ों से मिलकर, एक माइक्रो एक मैक्रो, और मैक्रो वाले पार्ट में ribosome और प्रोटीन होंगे। अब इस ribosome के अंदर, राइ-, क्योंकि ribosome को हम अलग से एक सीरीज में पढ़ने वाले हैं, अभी सिंपली आप इतना जान सकते हैं कि cytoplasm के मैक्रोमोलिक्यूल्स के अंदर ribosome होते हैं। ठीक है, अब बात करी जाए इन organelles की जो हमारे cytoplasm में होते हैं, वो क्योंकि एक मेम्ब्रेन से कवर्ड होंगे और इनक्लोज्ड होंगे। सो इनक्लोज और मेम्ब्रेन से कवर्ड, तो ये सारे के सारे जो पोर्शन है वो सारे के सारे हमारे organelles में आते हैं। ठीक है, बात करें अब हम इसके फंक्शन की। सो इसके फंक्शन क्या-क्या होंगे, इसके फंक्शन होंगे सेलुलर सपोर्ट देने का, इस cell का एक स्ट्रक्चर बनाने का काम और cell को एक स्ट्रक्चरल सपोर्ट देने का काम हमारा इस cytoplasm का होगा। सो इसका पहला फंक्शन है सेलुलर सपोर्ट। दूसरा फंक्शन इसका हो सकता है मेटाबॉलिक एक्टिविटी। अब ये मेटाबॉलिक एक्टिविटी क्या होगी, cell के अंदर जो भी फूड पार्टिकल्स थे उन फूड पार्टिकल्स को एनर्जी में कन्वर्ट करना हमारे मेटाबॉलिक एक्टिविटी कहलाएगी। तीसरा देखते हैं हम स्टोरेज। इस cytoplasm के अंदर हमारे खूब सारी चीज़ों का स्टोरेज है, माइक्रोमोलिक्यूल का है, मैक्रोमोलिक्यूल्स का है, साथ में organelles का स्टोरेज है। तो इतनी सारी चीज़ें हमारी जब cytoplasm के अंदर है तो हम इसे नाम दे सकते हैं स्टोरेज करने का काम भी करता है। चौथा फंक्शन देखें इसका, वेस्ट मैनेजमेंट।
cell में जो भी वेस्ट प्रोडक्ट है उन वेस्ट प्रोडक्ट का cell से बाहर जाने से पहले कलेक्शन cytoplasm के अंदर ही होता है। सो ये वेस्ट मैनेजमेंट को भी रेगुलेट करने का काम करता है। सो सिंपली ये हमारे स्ट्रक्चर और फंक्शन थे और आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये cytoplasm के अंदर कुछ नए नए टर्म आने वाले हैं जिसका नाम है protoplasm. जानते हैं protoplasm है क्या और ये protoplasm हमें मिलेगा कहाँ? सिंपली हमारे पास एक cell बना हुआ है और इस cell के अंदर, क्योंकि cell वॉल मिसिंग है, cell वॉल कहीं है नहीं, तो आप समझ सकते हैं कि ये जो cell का डायग्राम है वो हमारे एक एनिमल cell के डायग्राम है, क्योंकि वैक्यूल नहीं दिख रहा, cell वॉल नहीं दिख रही, तो ये डायग्राम हमारे cell एनिमल cell का होगा। अब इस एनिमल cell के डायग्राम में से अगर हम cell मेम्ब्रेन को माइनस कर दें, इस cell में से, इस cell पूरे cell में से अगर हम cell की मेम्ब्रेन जो कि आउटर लेयर है उसे अगर हम माइनस कर दें तो protoplasm बन जाएगा। ठीक है, फिर समझते हैं। इस पूरे cell है, इस cell में से ये थी आउटर मेम्ब्रेन, इस आउटर मेम्ब्रेन को हमने यहाँ से हटाने का काम करा। जो बॉडी इनक्लोज्ड थी जो cell, उसे हमने ओपन कर दिया। अब बचा हुआ जितना भी रीजन है cell में से, जब cell मेम्ब्रेन माइनस हो गई तो हमारा बचा protoplasm, तो ऐसे हमारे protoplasm आ जाएगा। ठीक है, तो protoplasm क्या है? organelles, nucleus और साथ में ये हमारा cytosol, इस सब मिलके हमारे protoplasm बनाएंगे। ठीक है, अब बात करें हम कि protoplasm से cytoplasm कैसे बना। सो देखें, अब इस protoplasm में से हम nucleus और न्यूक्लियर की मेम्ब्रेन अगर माइनस कर दें तो हमारा cytoplasm बन जाएगा। सो समझते हैं, ये हमारा nucleus है और ये nucleus है और, और nucleus की बाहर वाली एक मेम्ब्रेन है। सो हमने यहाँ से nucleus और nucleus की मेम्ब्रेन दोनों को यहाँ से माइनस कर दिया। जब हम nucleus और nucleus की मेम्ब्रेन को माइनस कर देंगे तो यहाँ organelles और ये cytosol मिलके हमारा cytoplasm बनाएगा। सिंपली जब हम protoplasm में से nucleus और nucleus की मेम्ब्रेन माइनस कर देंगे तो cytoplasm बनाएगा। और अभी आपने सीख रखा है कि cytoplasm होता क्या है। आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।